तो bihar board inter की परीक्षा 2024 में देने वाले छात्रों के लिए बड़ी अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है कि बिहार बोर्ड की तरफ से आप लोग का जो dummy admit card है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अब ये dummy admit card आप लोग का क्या होता है, किस तरीके से आप लोग को जो dummy admit card download करना है, सब कुछ मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी देने वाला हूँ। जितने भी छात्र यहाँ पे 2024 में इंटर की परीक्षा देने वाले हैं वो अपना जो dummy admit card है उसको अभी यहाँ पे download कर सकते हैं। सबसे पहले आप समझिए कि dummy admit card होता क्या है और क्यों आप लोग को download करना जरूरी है। तो dummy admit card एक तरीके से जो आप लोग का ओरिजिनल admit card होता है उससे पहले यहाँ पे जारी किया जाता है, ताकि जो भी छात्र यहाँ पे एग्जाम देने वाले हैं वो download करके अपना जो admit card है उसको चेक कर सके कि उसमें जो कुछ आप लोग का गलत भी हुआ है डिटेल। जैसे कि बहुत सारे छात्रों का क्या होता है कि जो डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पे गलत हो जाता है, माता पिता का नाम में यहाँ पे गलती हो जाता है, या फिर उनके नाम में यहाँ पे जो है स्पेलिंग मिस्टेक हो जाता है। तो ये सब जो गलती है वो छात्रों का यहाँ पे होता है। तो इस कारण से आप लोग को अपना जो dummy admit card है उसको download करके चेक करना है कि आपका भी कुछ गलती है या फिर सब कुछ सही है। अगर आपका सब कुछ सही रहता है तो आपको कुछ भी नहीं करना है, लेकिन अगर आप लोग का कोई भी डिटेल जो है वहाँ पे गलत होता है तो ऐसे में आप लोग को सुधार करवाना होगा। और dummy admit card आप लोग का इसीलिए दिया जाता है ताकि आप जो उसमें सुधार करवा सकें अगर आप लोग का कुछ डिटेल गलत हुआ है तो। साथ में दोस्तों dummy admit card download करना इसलिए भी आप लोग के लिए महत्वपूर्ण है कि इस बार जो है बिहार बोर्ड ने आप लोगों का घोषणा किया है कि बहुत सारे छात्रों का नाम यहाँ पे काट दिया गया है। लगभग दो लाख छियासठ हजार जो छात्र हैं उनका नाम यहाँ पे हटा दिया गया है मैट्रिक और इंटर की परीक्षा में, और उन लोगों को जो है मैट्रिक और इंटर की परीक्षा यहाँ पे देने के लिए नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे में आप जो है यहाँ पे dummy admit card download कीजिएगा तो इससे पता चल जाएगा कि आप लोग का यहाँ पे नाम कटा है या फिर नहीं कटा है और आप लोग परीक्षा दे सकते हैं या फिर नहीं दे सकते हैं। अगर आप लोग का dummy admit card आ जाता है तो इसका मतलब है कि आप लोग का सारा कुछ अभी तक फिलहाल यहाँ पे सही है और आप लोग यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं, और उसके बाद आप लोग सेंटअप एग्जाम दीजिएगा और उसके बाद आप लोग यहाँ पे फाइनल एग्जाम दे पाइएगा। तो ये भी आप लोग का एक महत्वपूर्ण हो जाता है। आप लोग जरूर अपना जो dummy admit card है उसको download कीजिए। अगर आपके आसपास में कोई स्टूडेंट है जो कि यहाँ पे इंटर की परीक्षा 2024 में देने वाले हैं तो आप जो है उनको भी जानकारी दीजिएगा। सबसे पहले मैं आप लोग को ऑफिशियल नोटिफिकेशन से दिखाता हूँ कि किस तरीके से जो है आप लोग को यहाँ पे नोटिस जारी किया गया और क्या आप लोग का जानकारी दिया गया है। तो यहाँ पे देखिए बिहार बोर्ड की तरफ से नोटिस जारी किया गया और इसमें आप लोग का जानकारी दिया गया है कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों का dummy admit card समिति की वेबसाइट पर अपलोड रहने एवं दिनांक ग्यारह ग्यारह दो हजार तेईस तक की अवधि में ऑनलाइन त्रुटि सुधार करने के संबंध में आवश्यक सूचना। यानी कि यहाँ पे क्या है कि आप लोग का जो admit card है वो ग्यारह ग्यारह यानी कि ग्यारह नवंबर तक आप लोग का जो है जारी रहेगा। तब तक आप लोग जो सुधार है उसको यहाँ पे करवा सकते हैं। अगर कुछ गलत होता है तो आप उसका सुधार करवा सकते हैं। Dummy admit card आप लोग को किस तरीके से मिलेगा उसके बारे में नीचे आप लोग को यहाँ पे जानकारी दिया गया है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप लोग को बताया कि इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2024 में सम्मिलित होने हेतु ऑनलाइन भरे गए सूचीकरण एवं परीक्षा आवेदन के आधार पर विद्यार्थियों का dummy admit card समिति की वेबसाइट, यहाँ पे वेबसाइट आप लोग का दिया गया है, इस वेबसाइट पे यहाँ पे उपलब्ध होगा, पर अपलोड किया गया है जो दिनांक ग्यारह ग्यारह तक त्रुटि सुधार हेतु उपलब्ध रहेगा। यानी कि आपके स्कूल के द्वारा यहाँ पे ऑनलाइन जो है सुधार किया जाएगा, अगर कुछ गलती होता है तो उसका सुधार आप लोग के स्कूल के माध्यम से यहाँ पे होने वाला है। अब यहाँ पे बात करते हैं कि आप लोग का जो admit card है वो किस तरीके से मिलने वाला है। अब बात करते हैं कि आप लोग का जो admit card है वो किस तरीके से आप लोग को मिलने वाला है। तो यहाँ पे दो प्रक्रिया है जिसके माध्यम से कि आप लोग को यहाँ पे admit card मिलेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लोग का जानकारी दिया गया है, थोड़ा सा आप नीचे आइएगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग का जानकारी दिया गया कि एक तो आप लोग के स्कूल के माध्यम से आप लोग का Dummy Admit card मिलने वाला है और सेकंड जो स्टूडेंट है वो खुद से अपना जो Dummy Admit card है उसको यहाँ पे ऑनलाइन download कर सकते हैं। सबसे पहला जो प्रक्रिया है जिसमें कि स्कूल से मिलता है तो उसमें बताया गया कि आप लोग के स्कूल में जो यूजर आईडी और पासवर्ड दिया गया है उस यूजर आईडी और पासवर्ड के माध्यम से आपके स्कूल के द्वारा यहाँ पे जो लॉगिन किया जाएगा यहाँ पे आप लोग का इस वेबसाइट के माध्यम से, और वहां से जो आपके हेडमास्टर होंगे उनके द्वारा आप लोग का Dummy Admit card download किया जाएगा और उसके बाद जो यहाँ पे छात्र होंगे उनको यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो सबसे पहला तो प्रक्रिया ये हो गया कि आप लोग अपने स्कूल जाइएगा, वहां से भी आपके हेडमास्टर जो होंगे उनसे आप लोग अपना Dummy Admit card प्राप्त कर सकते हैं। और सेकेंड आप लोग का ये प्रक्रिया हो गया कि अगर आप लोग को अपना स्कूल या फिर कॉलेज नहीं जाना है तो आप घर बैठे भी अपना यहाँ पे जो Dummy Admit card है उसको download कर सकते हैं। उसको download करने के लिए यहाँ पे जानकारी दिया गया कि विद्यार्थी द्वारा Dummy Admit card download करने की प्रक्रिया, तो इसका प्रक्रिया क्या है, तो यहाँ पे आप लोग को बताया गया है कि सभी विद्यार्थी अपने सूचीकरण संख्या एवं जन्मतिथि का प्रयोग करते हुए समिति की वेबसाइट, यहाँ पे आप लोग का वेबसाइट दिया गया है, इस वेबसाइट के माध्यम से आप जो है यहाँ पे अपना Dummy Admit card download कर सकते हैं। यानी कि आप लोग का जो रजिस्ट्रेशन नंबर है और आप लोग का जो डेट ऑफ बर्थ है उसके माध्यम से आप लोग अपना जो Dummy Admit card है उसको यहाँ पे download कर सकते हैं। Dummy Admit card के लिए यहाँ पे जो है आप लोग का वेबसाइट बनाया गया है S S online dot bihar board online dot com slash student dummy admit card dot A S P X. तो ये जो है आप लोग का वेबसाइट बनाया गया है। मैंने जो है इस वेबसाइट को ओपन कर रखा है, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से मैंने जो है वेबसाइट ओपन किया है, लेकिन अभी जो है इस वेबसाइट पे वर्क चल रहा है, यानी कि इस वेबसाइट पे आप लोग का जो डाटा है उसको यहाँ पे अपलोड किया जा रहा है। इस कारण से अभी जो वेबसाइट है वहाँ पे ओपन नहीं हो रहा है, आप लोग का सर्वर एरर यहाँ पे शो कर रहा है। तो कुछ देर बाद आप लोग का जो वेबसाइट है वहाँ पे काम करना शुरू कर देगा, तो वहां से आप लोग जो अपना admit card है उसको download कर सकते हैं। फिलहाल आप लोग को जो admit card download करने का लिंक है वो आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर आप ट्राई कर सकते हैं कि आप लोग का admit card download हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और जब भी आप लोग का admit card download होगा तो मैं एक प्रॉपर आप लोग को वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा कि किस तरीके से आप लोग को admit card download करना है, पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी दे दूंगा। तो फिलहाल जो है इस तरीके से आप लोग यहाँ पे डिटेल निकल के आ रहा है कि आप ऑनलाइन भी अपना Dummy Admit card download कर सकते हैं, साथ में आपके स्कूल के द्वारा भी जो admit card है वो आप लोग को यहाँ पे दिया जाएगा। ऑनलाइन admit card download करने का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन और कमेंट में होगा, तो वहां से आप जो खुद से download कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो इस तरीके से सभी छात्रों के लिए बड़ी अपडेट निकल के आ रही है जो इंटर परीक्षा 2024 में देने वाले हैं। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, Subscribe कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।